Hello everyone, welcome back to Gtech Poly. दोस्तों, हम applied Mechanics की स्टडी कर रहे हैं, जिसमें कि हम पढ़ रहे थे chapter number second system of forces, और आज ये मैकेनिक्स का लेक्चर नंबर सेवन है। इससे पिछले लास्ट लेक्चर में हमने अपने कुछ टॉपिक्स कवर किए थे, जिसमें कि मैं आपको बता दूं कि हम चैप्टर नंबर सेकंड में अब तक क्या-क्या पढ़ चुके हैं। तो सिस्टम ऑफ फोर्सेस हम कंप्लीट कर चुके हैं, रिजल्टेंट फोर्स कंप्लीट कर चुके हैं, एंड हम रिजल्टेंट फोर्स को फाइंड करने के मेथड्स निकाल रहे थे, और मेथड्स में हमने एनालिटिक मेथड कंप्लीट कर लिया अपना। एनालिटिक मतलब होता है वैश्लेषिक विधि, और हम इसके दोनों मेथड कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें कि सबसे पहले हमने इसमें पढ़ा था बलों के समांतर चतुर्भुज का नियम, यानी law of parallelogram of forces, ये कंप्लीट हो गया। एंड दूसरा हमने इसमें पढ़ा था, अ, रिजोल्यूशन मेथड, यानी कि वियोजन विधि, अ, परिणामी बल निकालने की वियोजन विधि। तो हम इसके एनालिटिक मेथड के दोनों मेथड हम कंप्लीट कर चुके हैं। एंड आज की इस क्लास में हम बात करने वाले हैं दोस्तों Graphicalmethod की, यानी कि रिजल्टेंट फोर्स आर निकालने का जो Graphicalmethod होता है, जो ग्राफ बना करके हम आर की वैल्यू निकालते हैं, उसे सीखने वाले हैं। एंड इसके बाद हमारे दो टॉपिक बचेंगे, Lami's theorem and free body diagram. तो चलिए हेडिंग लिख लीजिए सभी लोग, graphical methods to find resultant force, यानी परिणामी बल ज्ञात करने की ग्राफीय विधि। ठीक है, तो चलिए कंटिन्यू करते हैं बिना देरी किए हुए। हेडिंग लिखेंगे हम सभी। चलिए हेडिंग लिख लीजिए, graphical method, graphical method, methods, graphical methods, यानी हिंदी में से हम कहते हैं ग्राफीय विधि, ग्राफीय विधि। तो Graphicalmethod हमारे दो होते हैं, जिस तरह से एनालिटिक दो थे उसी तरह से ग्राफिकल दो होते हैं। Graphicalmethod किस चीज का, तो रिजल्टेंट फोर्स आर, यानी परिणामी बल आर ज्ञात करने की ग्राफीय विधि हम पढ़ने वाले हैं। तो Graphicalmethod में जो सबसे पहला मेथड हम पढ़ेंगे इसमें, वो पढ़ेंगे बलों के त्रिभुज का नियम। क्या पढ़ेंगे हम, law of, law of triangle, lawoftriangleofforces, यानी हिंदी में हम इसे कहते हैं बलों के त्रिभुज का नियम, बलों के त्रिभुज का नियम। क्लियर? तो हेडिंग लिख लीजिए आप सभी, बलों के त्रिभुज का नियम।
देखिए क्या होता है बलों के त्रिभुज का नियम, बहुत ध्यान से सुनिएगा, बिकॉज इसकी थ्योरी भी पूछता है हमसे। थ्योरी पूछी जाती है कि बलों के त्रिभुज का नियम क्या होता है, या फिर पूछता है बलों के त्रिभुज के नियम से आप क्या समझते हैं, what is the law of triangle of forces, इस तरह से थ्योरी में पूछता है। बट मैं यहाँ आपको सबसे पहले इसकी थ्योरी भी बताऊंगा कि ये नियम होता क्या है। इसके बाद इस नियम की सहायता से हम आर कैसे निकालते हैं ये सीखेंगे, एंड उसके बाद हम इसका न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी करके देखेंगे जिसमें कि हमें ग्राफ बनाना रहता है। ठीक है, बहुत सिंपल है, एकदम इजीली आपको समझ आ जाएगा, बस आप ध्यान से इधर सामने देखिए और सुनते रहिए। ठीक है, इससे पहले जो मैंने आपको एनालिटिक दोनों मेथड पढ़ाए थे, उम्मीद करते हैं आपने पिछली क्लास को देख लिया होगा, नहीं देखा तो जरूर देख लें, क्योंकि यहाँ पर आपको रिलेट समझ में आ जाएगा फिर उसमें और इसमें, ताकि कंफ्यूजन ना हो। सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं बलों के त्रिभुज का नियम। तो मैं आपको बता दूं इस नियम में क्या करेंगे हम, कोई एक पॉइंट होगा, ध्यान से सुनिएगा, पॉइंट कोई ओ है, इस पॉइंट पर हम दो फोर्स लगाएंगे, एक फोर्स हमने इधर लगा दिया, दूसरा फोर्स हमने इधर लगा दिया। क्लियर? ये फोर्स सपोज पहला फोर्स था इसलिए एफ वन कह दिया, दूसरा फोर्स है एफ टू कह दिया। सेम वैसे ही जैसे कि हमने बलों के समांतर चतुर्भुज के नियम में पढ़ा था, law of parallelogram of forces में हमने पढ़ा था कि किसी भी पॉइंट पर दो force F one F two act करते हैं, तो उसके बाद हमने देखा था फिर कि उसमें रिजल्टेंट फोर्स कैसे निकालते हैं। सेम यहाँ भी हम यही काम करने वाले हैं, किसी पॉइंट पर दो फोर्स काम करेंगे, यानी कि एनालिटिक का समांतर चतुर्भुज का नियम और ग्राफिकल का त्रिभुज का नियम लगभग सेम है, ध्यान से आपको सुनना है। बस वहां पर हमें कैलकुलेशन करने के लिए फॉर्मूला निकल के आता था, यहाँ हमें कोई फॉर्मूला डेराइव नहीं करना है। सिंपल आपको ध्यान रखना है कि इसमें हम दो बलों के लिए, केवल ये दो बलों के लिए ही काम करेगा, दो से ज़्यादा बलों के लिए ये नियम नहीं लगेगा। क्लियर ना? तो हमने क्या बोला, किसी भी पॉइंट पर दो समतलीय संगामी बल, मैं समतलीय संगामी क्यों बोल रहा हूं, कैसे, दो समतलीय संगामी, दो समतलीय संगामी बल, that means two coplanar concurrent, two coplanar concurrent forces. ठीक है, समतलीय का मतलब होता है जो एक ही प्लेन में काम करते हैं, तो ये एक ही प्लेन में लग रहे हैं, जैसे बोर्ड एक प्लेन है तो एक ही प्लेन में लगे हुए हैं ये फोर्सेस। एंड कॉन्करेंट मतलब होता है संगामी, संगामी मतलब जो एक ही पॉइंट पे आके मिलते हैं, तो दोनों की लाइन ऑफ एक्शन यानी क्रिया रेखा एक ही पॉइंट पे मिल रही है, तो इसलिए ये समतलीय भी है और संगामी भी है। तो हम क्या बोलेंगे, यदि कोई भी दो समतलीय संगामी बल किसी एक पॉइंट पर कार्य कर रहे हों, ठीक है, किस पर, किसी एक पॉइंट पर एक्ट कर रहे हों, और इन दोनों बलों को हम त्रिभुज की दो क्रमागत भुजाओं से, किससे, दो क्रमागत भुजा, क्रमागत भुजा, दो क्रमागत भुजाओं, वहां हमने ली थी आसन्न भुजाएं, एडजेसेंट साइड, यहां लेंगे consecutive sides, two consecutive sides, consecutive sides, ठीक है, दो कॉन्जिक्यूटिव साइड लेंगे हम यहाँ पर, दो क्रमागत भुजाएँ। क्रमागत का मतलब है जो क्रम से आपस में मिलती हों। तो आधा नियम हो गया आपका क्या कि यदि किसी भी पॉइंट पर कोई भी दो समतलीय संगामी बल आ, कार्य करते हों और उन दोनों बलों को त्रिभुज की दो क्रमागत भुजाओं द्वारा प्रदर्शित किया जाए, किससे? दो क्रमागत भुजाओं द्वारा प्रदर्शित किया जाए। चलिए यहाँ प्रदर्शित करके दिखा देते हैं आपको। तो कैसे प्रदर्शित करेंगे, तो इस नियम को सॉल्व करने के लिए, इसका न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए, बिकॉज ये Graphicalmethod है, तो हमें दो इंस्ट्रूमेंट चाहिएंगे, ठीक है। एक तो क्या दो उपकरण चाहिएंगे, एक तो हमें चाहिए चांदा जिसे प्रोडक्टर बोलते हैं, दूसरा चाहिए हमें स्केल यानी पैमाना। दो चीज़ आपके पास होना जरूरी है, हालांकि न्यूमेरिकल इससे नहीं पूछा जाता है, फिर भी पूछ ले तो आपको मैं सॉल्व करना सिखाऊंगा, इसलिए पैमाना चांदा दोनों साथ में लेके आपको बैठना है। तो मैंने क्या बोला कि दो बल काम कर रहे थे किसी पॉइंट पर, इन दोनों को मैं त्रिभुज की दो क्रमागत भुजाओं से दर्शाऊंगा। क्रमागत का मतलब मैंने मान लिया ओ ए दिशा में तो एफ वन लग रहा था और ओ बी दिशा में क्या लग रहा है, एफ टू लग रहा है। तो सबसे पहले मैं जो ओ, ये ओ ए लग रहा है बल एफ वन दिशा में, पहले मैं इस बल को इस साइड को खींचूंगा। कैसे खींचूंगा ध्यान से सुनिएगा, फिलहाल मैं आपको पहले नियम समझा दूं। मैंने ये वाला बल यहाँ खींच लिया इस तरह से, इधर ये पहला फोर्स आ गया मेरा, ठीक है। कौन सा, ओ ए दिशा में जो लग रहा था हमारा F one force, F one force, ठीक है, ये वाला यहाँ तक समझ आ रहा है। मैंने बोला है क्रमागत भुजा, तो ये जो दूसरा बल लग रहा था हमारा एफ टू इस साइड में, सपोज यहाँ कोई एंगल थीटा है, थीटा एंगल पे लग रहा था, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से थोड़ा डैश करके लाइन आगे बढ़ाएंगे और इसके बिल्कुल समांतर इधर एक लाइन खींचेंगे, बिल्कुल इसके समांतर, इसके समांतर हमने यहाँ पर खींच दी लाइन पैरेलल, बिल्कुल सेम टू सेम पैरेलल ऐसे, ठीक है। मैंने क्या किया, इसके पैरेलल इधर एक लाइन खींच दी इस तरह से, ये समझ पा रहे हैं, ये लाइन, ये थीटा एंगल सेम ये रहेगा, हॉरिजॉन्टल से क्षैतिज से थीटा एंगल बना रहा था, ये ओ बी वाला फोर्स है हमारा, ठीक है। ये क्या है आपका F two, F one F two. तो मैंने क्या किया, किसी पॉइंट पर दो बल लग रहे थे कोई, एक तो क्या लग रहा था एफ वन, दूसरा लग रहा था एफ टू, तो मैंने इसको ट्रायंगल की दो साइड ले ली, पहला तो कौन सा ओ ए, दूसरा ए बी, जो आपका ओ बी फोर्स था इसके समांतर मैंने यहाँ पर खींच दिया, बिल्कुल पैरेलल खींचा, इसलिए मैंने यहाँ दिखा दिया। तो अब ये कैसे हो गए, क्रमागत भुजाएं हो गई, क्रमागत यानी कॉन्जुगेटिव साइड्स, यहाँ तक समझ आ रहा है। अब इस ट्रायंगल को बंद करने वाली जो तीसरी भुजा होगी, ध्यान से सुनिए मैंने क्या बोला, इस ट्रायंगल को, इस त्रिभुज को बंद करने वाली ये जो तीसरी भुजा होगी, ये वाली तीसरी भुजा, ये तीसरी भुजा दोस्तों दर्शाएगी रिजल्टेंट को, किसको, ये परिणामी को दर्शाती है, परिणामी बल को दर्शाती है, जो कि, जो कि दिशा में इन दोनों के अपोजिट होगी। कैसे, देखिए ये आगे की तरफ बढ़ रहे थे ऐसे ओ ए फिर ओ बी, तो दिशा इसकी इस तरह से होनी चाहिए थी, बट कैसे ऊपर की तरफ है इसकी दिशा, तो हम क्या बोलेंगे कि इसकी दिशा कैसी होती है, आर को दर्शाएगी, इसकी डायरेक्शन अपोजिट होती है। ये हो गया ट्रायंगल का नियम। एक बार पूरा मिक्स करके बोलता हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है थ्योरी के पर्पज से। तो हम क्या बोलेंगे, यदि किसी भी पॉइंट पर कोई भी दो समतलीय संगामी बल यानी टू कोप्लेनर कॉन्करेंट फोर्स कार्य कर रहे हों और इन दोनों बलों को हम किसी त्रिभुज की दो क्रमागत भुजाओं से, टू कंसेक्यूटिव साइड से, यानी दो क्रमागत भुजाओं से प्रदर्शित करें, रिप्रेजेंट करें, तो इन दोनों इस इस त्रिभुज को बंद करने वाली जो तीसरी साइड होगी जो कि डायरेक्शन में अपोजिट होती है पहली दोनों साइड के, ये इस इसके रिजल्टेंट को दर्शाएगी, F1 F2 के परिणामी बल को दर्शाती है, रिप्रेजेंट करती है। सभी को समझ आया? फिर से मेरे साथ साथ बोलेंगे क्या, यदि किसी पॉइंट पर कोई भी दो समतलीय संगामी बल कार्य करते हैं और इन दोनों बलों को किसी त्रिभुज की दो क्रमागत भुजाओं से प्रदर्शित किया जाए तो इस त्रिभुज को बंद करने वाली तीसरी भुजा इन दोनों बलों के परिणामी को दर्शाती है, जो कि जो कि दिशा में विपरीत होता है, त्रिभुज का नियम कहलाता है। क्लियर हो गया सभी को? बहुत सिंपल है। यही चीज आप इंग्लिश में बोल सकते हैं, if two coplanar concurrent forces act on a point O या ऑन ए पॉइंट, then क्या करेंगे हम, then we represent then we represent them two consecutive sides of a triangle, then then क्या होगा फिर कि इसको जो बंद करने वाली तीसरी साइड होगी ये किसको रिप्रेजेंट करेगी, इन दोनों फोर्सेस के रिजल्टेंट फोर्स को रिप्रेजेंट करती है, परिणामी को दर्शाती है। ये सभी को समझ आया? तो इसकी थ्योरी हिंदी में स्लाइड में शो हो रही है, आप हिंदी में वहां से देख के लिख सकते हैं, इंग्लिश में आप ट्रांसलेट करके खुद से भी लिख सकते हैं, टेक्निकल वर्ड्स आपके सामने लिखे हुए हैं। उम्मीद करते हैं इसकी थ्योरी आपको समझ आ गई होगी एंड आप यहाँ से देख के नोट कर लीजिए इसको। इतना क्लियर हुआ? चलिए अब आगे बढ़ते हैं, इस नियम से हम क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करते हैं, आर निकालते कैसे हैं, ये सीखते हैं। ठीक है, तो इसको रफ कर रहा हूं मैं, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इसका, देख लीजिए। चलिए तो रफ करते हैं और देखते हैं इस पर न्यूमेरिकल जो आते हैं उन न्यूमेरिकल्स को हम कैसे सॉल्व करते हैं, ध्यान से समझिएगा। अब Graphical method है तो आपको दो इंस्ट्रूमेंट चाहिए इसके लिए, मैंने पहले बता दिया, चांदा और पैमाना। ठीक है, सपोज ये कोई पॉइंट ओ था, अब ध्यान से समझेंगे दोस्तों, ये पॉइंट ओ था, इधर एक ही डायरेक्शन में एक फोर्स लग रहा है F1, इसकी वैल्यू आपको दी जाएगी, ठीक है, और दूसरा फोर्स लग रहा है इधर F2, मान लिया दूसरा फोर्स लग रहा है ये वाला आपका F2, तो ये F1 F2 दो फोर्स एक्ट कर रहे हैं, एक ओ ए दिशा में और दूसरा ओ बी डायरेक्शन में। यहाँ तक क्लियर हुआ आप सभी को? दिख रहा है ना यहाँ तक, या और नीचे बना दें? चलिए नीचे बना देते हैं। एक फोर्स ये है F1 जो कि ओ ए डायरेक्शन में लग रहा है, दूसरा फोर्स ये है जो कि ओ बी डायरेक्शन में लग रहा है F2, दोनों के बीच का एंगल है थीटा, ठीक है, थीटा दे रखा है। अच्छा, मैं इस पे बेस्ड न्यूमेरिकल ही ले लेता हूँ एक, ताकि हम न्यूमेरिकल की हेल्प से इसको समझ सकें। ठीक है, तो न्यूमेरिकल में सपोज F1 की वैल्यू दे रखी है मैं कितनी, 40 न्यूटन, और F2 की वैल्यू क्वेश्चन इसमें दे रखा है कोई, अच्छा ये 50 है, ये 40 है, ये 50 दे रखा है क्वेश्चन ही कर लेते हैं। और जो F2 की वैल्यू है वो हमें दे रखी है 50 न्यूटन। ध्यान से समझिएगा, एक पॉइंट था, दो फोर्स लगे हुए 50 न्यूटन और 40 न्यूटन। 50 न्यूटन और 40 न्यूटन के दो फोर्स लगे हैं। थीटा की वैल्यू दे रखी है 45 डिग्री, दोनों के बीच का जो एंगल है वो दे रखा है कितना, 45 डिग्री। और हमसे कहा गया कि आप इसका परिणामी निकालो, यानी इसका क्या आर बताना है हमें, रिजल्टेंट फोर्स आर, हमें इसका आर फाइंड आउट करके बताना है क्या होगा, ठीक है। लेकिन हमें साथ में कंडीशन दे दी कि ग्राफिकल मेथड से बताइए, तो ग्राफिकल मेथड से हम क्या करेंगे, लॉ ऑफ ट्रायंगल लगाएंगे। बिकॉज अगर ग्राफिकल मेथड नहीं कहता तो हम अपना आर किससे निकाल देते हैं, समांतर चतुर्भुज के नियम के फॉर्मूले से, जो कि हम पढ़ चुके हैं चौथे पांचवें लेक्चर में, ठीक है। बढ़िया कंडीशन दे दी कि इसको आप ग्राफिकल मेथड से सॉल्व कीजिए। तो कैसे करते हैं सॉल्व, सामने देखेंगे बहुत ध्यान से। मैंने क्या बोला था ग्राफिकल मेथड में, लॉ ऑफ ट्रायंगल में, किसी भी पॉइंट पर अगर दो फोर्स काम करते हैं एफ वन एफ टू, और हम इसको ट्रायंगल की दो साइड से डिनोट कर दें। ट्रायंगल की दो साइड से कैसे, पहली ओ ए साइड है तो ओ ए साइड इधर खींचेंगे आप बिल्कुल इसी के पैरेलल समांतर। तो क्या करेंगे हम यहाँ पर, सबसे पहला स्टेप रहेगा कि हम यहाँ पर एक स्केल मानते हैं, ठीक है। स्केल मतलब होता है दोस्तों पैमाना मान लेंगे। पहला काम क्या करेंगे हम, पैमाना मानते हैं। ध्यान से समझिएगा, हमने मान लिया सपोज, बिकॉज हम स्केल क्यों मान रहे हैं, जब हम इसका ग्राफ खींचेंगे, त्रिभुज बनाएंगे, तो हम पैमाने की सहायता से बनाते हैं, स्केल की सहायता से। और इस स्केल में कहीं भी न्यूटन नहीं लिखा होता, हमारा स्केल एम एम में होता है, इंच में होता है, सेंटीमीटर में होता है। इसीलिए हमें इस न्यूटन को सेंटीमीटर, एम एम या इंच में कन्वर्ट करने के लिए स्केल मानना पड़ता है। तो मैंने सपोज यहाँ मान लिया, आप राउंड फिगर में मानना जिससे कि दोनों में इक्वल डिवाइड हो जाए। मैंने कह दिया कि 10 न्यूटन को मैं मान रहा हूँ एक सेंटीमीटर। मैंने क्या बोल दिया, मैं 10 न्यूटन को 1 सेंटीमीटर मान रहा हूँ यहाँ से। तो जब 10 न्यूटन एक सेंटीमीटर है तो 50 न्यूटन कितना हो जाएगा, 5 सेंटीमीटर, और 40 न्यूटन हो जाएगा 4 सेंटीमीटर। तो जो 50 न्यूटन वाला है मैं उसे तो खींच दे रहा हूँ कितना, 50 वाले को 5 सेंटीमीटर, पैमाने में 5 सेंटीमीटर नापना और इस तरह से लाइन खींच देना, कितनी, 5 सेंटीमीटर की। इतना काम कर सकते हैं आप सभी, 5 सेंटीमीटर। क्या आ गया हमारा, जो ओ ए की दिशा में लग रहा था पहला फोर्स वो आ गया यहाँ से यहाँ तक। इतना करने के बाद क्या करेंगे आप, इस ए के बाद थोड़ा डैश डैश लाइन आगे बढ़ाइएगा और ये जो एंगल दे रखा है 45 डिग्री का, इसके ऊपर आप चांदा रख दीजिएगा, जो डी होता है उसे रखेंगे और इस लाइन के साथ ऐसे करके 45 डिग्री पे हम एक लाइन खींच देंगे इधर को, कितने पर, 45 डिग्री पर। और ये जो लाइन खींचेंगे 45 डिग्री पर दोस्तों, एंगल ध्यान रखिएगा, जो एंगल यहाँ दिया है वो एंगल यहाँ होना चाहिए, ठीक है। अब ये लाइन कितनी बड़ी खींचनी है आपको, 40 न्यूटन का मतलब 4 सेंटीमीटर की। इस लाइन को हम 4 सेंटीमीटर की खींच देंगे इधर को, कितना, 4 सेंटीमीटर। हमने यहाँ पर ये 4 सेंटीमीटर की लाइन खींच दी, हमारा ये फोर्स हो गया जो ओ बी वाला फोर्स था, ये वाला बी वाला। इतना क्लियर हुआ। तो हमने क्या काम कर लिया अपना, हमने एक काम कर लिया कि इस दोनों फोर्सेस को त्रिभुज के दो साइडों से दर्शा दिया।
अब मैंने क्या बताया था, अब इसका आर कैसे निकलेगा, तो इस पहले फोर्स के फर्स्ट पॉइंट को और दूसरे फोर्स के लास्ट पॉइंट को आपस में मिला दो, बिकॉज त्रिभुज को बंद करने वाली जो तीसरी साइड होती है वो इसके आर को दर्शाती है। तो मैंने इन दोनों को आपस में मिलाया, किस किस को, इसको, ठीक है। यहाँ से जब हम इसको मिला देंगे इस तरह से, तो ये जो हमें मिलेगा, बिकॉज इनकी डायरेक्शन ऐसे थी, इसकी डायरेक्शन ऐसे रहेगी अपोजिट, ये हमें आर मिल जाएगा, ठीक है। आर, आर की वैल्यू कैसे निकालते हैं, पहली चीज़ हमने क्या किया था, स्केल मान करके हमने क्या किया, साइड्स खींच ली, ठीक है। इतना करने के बाद दूसरा काम क्या करेंगे, जो हमारा आर है, आर की डिस्टेंस को नाप लेते हैं। आर की जो डिस्टेंस है इसको मेजर कर लेते हैं, स्केल से इसको नाप लेंगे कितना आया है ये। तो यहाँ से पैमाना रखिएगा इसके ऊपर, इन दोनों से बड़ा है, डेट मीन्स चार या पाँच से बड़ा आएगा वैल्यू। अब आप पैमाने से नाप के देखना है इसको, जब आप इसको नापेंगे तो ये 8.1 सेंटीमीटर आएगा। आप नाप के देखना, अगर सही से आपने ग्राफ बनाया होगा, स्केल वगैरह सब, एंगल वेंगल सब फिट लिए होंगे, तो 8.1 सेंटीमीटर आएगा। ये बुक में दे रखा है और मैंने भी बना के देखा था, 8.1 ही आया था, ठीक है, नोटबुक पे। अगर आपको ऐसे समझ नहीं आया तो बता दीजिएगा, मैं कॉपी पे बना के दिखा दूंगा चांदा और पैमाने की सहायता से। फिलहाल आप ये बताइए, इतना समझ आया आपको? आर हमने नाप लिया। तीसरा काम क्या करते हैं हमने, जो हमारी ये दूरी आई थी, जो डिस्टेंस आई थी, हम आर की वैल्यू निकालने के लिए इस डिस्टेंस में, इस डिस्टेंस में जो हमने स्केल माना था दोस्तों, स्केल माना था, उससे मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे डिस्टेंस हमारी कितनी आई है, डिस्टेंस आई है हमारी 8.1, 8.1 सेंटीमीटर, और स्केल था हमारा एक सेंटीमीटर को 10 न्यूटन माना था, तो 10 से गुणा कर देंगे हम इसमें, तो कितना आ जाएगा ये 8.1 में 10 से मल्टीप्लाई किया तो इक्यासी, क्या आ गया 81 न्यूटन हमारा आर की वैल्यू आ गई। ये हो गया आंसर। समझ पा रहे हैं सभी? ये आर की वैल्यू हो गई, मैग्नीट्यूड हो गया। कभी कभी इसकी डायरेक्शन पूछता है, डायरेक्शन क्या पूछता है, डायरेक्शन मतलब दिशा पूछता है, दिशा। तो दिशा मैंने क्या बताया था कि ये जो आर है ये हॉरिजॉन्टल से कितना एंगल बना रहा है, ये वाला जो एंगल है ये अल्फा होगा। इस अल्फा को कैसे निकालेंगे आप, तो इसको चांदे से नाप लीजिएगा, प्रोटेक्टर से इसको मेजर कर लेना, रख के नाप लेना, नापने के बाद आपको इसकी वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। वैसे इस क्वेश्चन में जो इसकी वैल्यू आ रही थी, अल्फा की वैल्यू 22 डिग्री आ रही है, आप नाप के देखना 22 डिग्री का समथिंग बैठेगा। अब एक चीज और सुन लें आप ध्यान से, ग्राफिकल मेथड में आंसर थोड़ा बहुत वेरी कर जाता है, बिल्कुल परेशान नहीं होना आपको, मेथड चेक किया जाता है एग्जाम में इसमें, बिकॉज अगर किसी ने 8 लिख दिया है, किसी ने 8.1 लिखा, किसी ने 8.2 लिखा, तो इक्यासी बयासी अस्सी इस तरह वेरी करता रहता है। और ग्राफिकल मेथड में आंसर थोड़ा इधर उधर हो सकता है, बिल्कुल परेशान ना हो आप, बस आप इसको सॉल्व करना सीख लें। समझ आया तो आपको नियम भी समझ आ गया, न्यूमेरिकल कैसे करना है ये भी आप समझ चुके हैं आराम से। तो मैं एक बार फास्टली रिवाइज कर दूं क्या क्या हमने पढ़ा। हमने पढ़ा त्रिभुज का नियम। क्या होता है त्रिभुज का नियम? यदि किसी भी पॉइंट पर दो समतलीय संगामी बल कार्य करते हैं और इन दोनों बलों को किसी त्रिभुज की क्रमागत भुजाओं से प्रदर्शित किया जाए तो त्रिभुज की तीसरी भुजा जो कि त्रिभुज को बंद करने वाली तीसरी साइड होती है, ये इसके परिणामी को दर्शाती है जो कि दिशा में विपरीत होता है। इतना समझ गए। इसके बाद इससे न्यूमेरिकल कैसे करते हैं, तो F1 और F2 को, F1 F2 को एक स्केल मान करके सेंटीमीटर में भुजाएं खींच लेंगे। तीसरा इसको और इसको मिला देंगे, आर जो आएगा इसको नाप लेंगे कितना है, उसमें स्केल से गुणा करके हमारी वैल्यू आ जाती है आर की। डायरेक्शन के लिए इस अल्फा को चांदे की सहायता से नाप लेते हैं जो कि बाईस डिग्री आ रहा था। उम्मीद करते हैं त्रिभुज का नियम आप सभी को समझ आ गया होगा। तो दोस्तों आज हो रहा है मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब, हो सकता है बारिश भी हो जाए और लाइट की भी बहुत प्रॉब्लम हो रही है। इस समय लाइट गई हुई है, मेरे पास जो सिंगल बल्ब है उससे ही आपको वीडियो बना रहा हूँ मैं, तो इसीलिए केवल ट्रायंगल का ही नियम पढ़ते हैं इस क्लास में आज की में। शाम को लाइट टाइम से आ जाती है तो आपको एक क्लास और आज ही प्रोवाइड कर देंगे, अदरवाइज मॉर्निंग में आपको क्लास मिल जाएगी। अब मेरा आप सबसे सिर्फ इतनी सी रिक्वेस्ट है कि हम दो सब्जेक्ट जिस तरह पढ़ रहे हैं, अपना मैथ भी पढ़ रहे हैं, applied Mechanics भी पढ़ रहे हैं, तो आप सब कमेंट करके बता दें कि पहले हम कोई एक सब्जेक्ट कंप्लीट कर लें या दोनों को ही लेके चलें साथ साथ, बिकॉज मुझे लग रहा है कि अगर हम एक सब्जेक्ट पर फोकस करेंगे तो एक सब्जेक्ट जल्दी से कवर कर पाएंगे। तो इसलिए मेरी कोशिश ये है कि हम पहले applied Mechanics पूरा कंप्लीट कर लेते हैं, बाकी आप बता सकते हैं कि दोनों सब्जेक्ट साथ साथ लेके चलना चाहते हैं या पहले मैकेनिक्स कंप्लीट कर लें उसके बाद हम मैथ पढ़ लेंगे। आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप जैसे पढ़ना चाहेंगे मैं आपको उसी तरह से पढ़ाऊंगा। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों को Gtech Poly के साथ जोड़ें, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।